मानना एक अलग बात है कि मैंने गुरु दिख्षा ले रखी है लेकिन गुरु की मानना वह एक अलग बात है गुरु तो आज एक फैशन हो गया है कथा पे ना जाने कितने कितने संथ डारेक्ट टीवी से ही नाम दिख्षा दे रहे हैं मैं ये नहीं कह रहा कि वह गल्ट है मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ मैं तो आपको ये बता रहा हूँ कि गुरू मानना एक अलग बात है गुरू की मानना अलग बात है बिल्कुल ठीक उसी प्रकार जिस प्रकार आप नहाने के लिए बाजार से एक साबुन ले करके आते हैं और वे साबुन जब तक घर लाकर के आप उस साबुन को खोलते हैं उसका इस्तमाल करते हैं नहाते हैं तब आपके तन की मैल दूर होती है यदि आप साबुन खरीद करके ले आएं और लाकर के अपनी अल्मारी में रख ले तब तब आपके तन की मैल दूर होने वाली नहीं जब तक आप उसका ठीक तरीके से उपयोग ना करें बिल्कुल ठीक उसी प्रकार गुरु दिक्षा लेली लेकिन यदि गुरु दरबार का पालन नहीं किया गुरु की आग्या का पालन नहीं किया तो गुरु दिक्षा लेली वेकार है एक राजा के यां कन्या हुई छोटे होते से ही जब वह बोलना सीखी तो केवल और केवल परमात्म की बात करती केवल भगवान के नाम का चिंतन करती थोड़ी सी बड़ी हुई तो भजन गाने लगी और थोड़ी सी बड़ी हुई तो उसने सुना कि बिना गुरु के मौक्ष प्राप्त नहीं है उस कन्या को तलब लग गई कि कब मेरे सद्गुरु भगवान मुझे मिले कब मैं गुरु धारन करूँ राजा ने उनकी इन सब बातों को देख करके उसके इस चित्र को देख करके उस कन्या का नाम रख दिया विराग्यवती क्या नाम रख दिया विराग्यवती क्योंकि हर समय विराग में रहने वाली वैकन्या राजा ने उसका नाम विराग्यवती रख दिया उसने अपने पिता से कहा कि पिताजी संसार में मेरा मोह नहीं है आप कृपा करके मेरे रहने का अलग कोई विवस्ता कर दीजिए राजा के पास किस बात की कमी प्यार है उसने अलग से एक बड़िया सी आली शान सी कुटिया बनाई उसमें उसके लिए सभी प्रकार के सुक्स विदाएं दी लेकिन विरागयावती को सुक्स विदाओं से क्या लेना देना वे एक कमरे में रहती और केवल और केवल हरी नाम का चिंचन करती एक बार विराक्यावती के उस महल के अंदर चोर घुसाया उस कुटिया के अंदर चोर घुसाया चोर नकब लगा रहे थे नकब जानते हैं आप सब दिवार को थोड़ा सा तोड़ दिया कि इसके अंदर से अब तो पकी दिवार हैं अब तो खेर और टाइप की हो गई नकब ही नहीं रहे थे कच्चे मकान कच्ची कुटिया होती थी तो वो नकब लगाया थोड़ी सी जगा बनाई उस चोर ने कि उसके अंदर से लांग के चला जाए और अंदर जा करके चोरी कर सके नकब लगा रहा था तो उसने देखा कि वे विरागे वतिवे कन्या प्रभू के सवरूप के सामने खड़ियों करके चिंतन कर रही है कि हे प्रभू मुझे कैसे मोक्ष प्राप्त होगा आपका हरी नाम का सदेव चिंतन करती हूँ मुझे सद्गूर्दे भगवान के कब प्राप्ती होगी चोर ने देखा कि अरे मैं बेकार ही नकब लगा रहा हूँ हीा इसको तो सद्गूर्दे भगवान के वर्शक्ता है क्योशना मैं संतका रूप धर्न कर लूँ उसने मैली सी चदरिया थी चोर के पास मूँ धकने के लिए उसने वही ओड़नी और हरी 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 करते उसके कमरे में परवेश किया जब कमरे में परवेश किया तो वे विरागेवती कन्या संत रूप जान करके चरणों में जुक गई डंडोत किया उसने कि जी महराज आपका कैसे आगमन हुआ बुले कुछ नहीं ना जाने सीधा सीधा जा रहा था अचानक कुटियां में ना जाने मैं क्यूं खिचा आया विराग्यवती समझ गई कि लगता है प्रभू ने आपको मेरे पास भेजा है मैं अभी प्रभू के सामने चिंतन कर रही थी कि है प्रभू मुझे सद्गुर्दे भगवान की कब प्राप्ती होगी तो सद्गुर्दे भगवान ने आपको भेजा है आप मुझे गुरु दिख्षा दे वैचोर समझ गया कि पाला मेरी और है उसने का कि ठीक है विराग्यवती भागी भागी गई पानी लेकर के आई किसी पात्र में जब वो जल लाकर के उसने संत को दिया संत ने इंकार कर दिया आरे नहीं भईया आप दिख्षित हो भोले नहीं महाराज इसी बात का तो चिंतन कर रही है बोले नहीं हम आपके हाथ का जल गरहने नहीं कर सकते आप दिख्षित नहीं है कन्या भोली महाराज आप हमें दिख्षा दे दे आप हम पर कृपा करे आप मुझे भगवान से मेरे हरी से मेरे प्रीतम से मिलाने का आप ही मार्ग बताई है वे बोले कि नहीं हम विरागी हैं हम ऐसे कर नहीं देते दिक्षा आपको जंगल में चलना पड़ेगा बोले ठीक है महराज मैं आपके संग चलने के लिए तैयार हूँ बोले ठीक है अगर कोई जेवरात घर में है तो वो ले लो आज के बाद आपका उससे कोई काम नहीं विरागेवती को तो सिर्फ सद्गुर्दे भगवान के नाम से लेना देना था उसने सारी जितना भी जेवरात राजा ने दिया था वे तो पहले ही उसके किसी काम का नहीं था उसने सारा जेवर एकत्र कर लिया बोले और सुन्दर सुन्दर कपड़े भी हो जिनसे तुमारा मोह हो वो भी रख लो आज त्यागने है तुमको बुले महराज मेरा तो मौ नहीं है लेकिन हाँ कुछ कपड़े मेरे पिता ने मेरे राजा ने मुझे दिये हैं मैं वो सब कपड़े बांद लेती हूँ उस कन्या ने उस विरागय वती कन्या ने वो सब कपड़े और जेवरात उसने बांद लिए पहुँच गई उस बहरूपिये के साथ जंगल जब जंगल में पहुँची वह चौर उसने कहा कि सामने व्रक्ष देख रहे हूँ कन्या बोली हाँ बोली इसके साथ ठड़े हो जाओ पहले मैं आपको बंधन में बानूँगा फिर बंधन मुप्त करूँगा विरागेवती भोली भाली कन्या वे चतुर चतुराई क्या जाने विरागेवती उस पेड़ के साथ ज्यों ही खड़ी हुई त्यों ही उस चोर ने उस बहरूपिये ने रस्सी निकाली और विरागेवती को बान दिया मुले तुमआरे ये जो जेवरात है तुमआरे ये जो कपड़े हैं मैं इसको पहले गंगा में प्रवाह करके अबी आता हूं फिर तुमको बंदन से मुक करूंगा फिर तुम्हें दिखशा दूंगा विराग्यवति बूली ठीक है महराज प्रणाम है आपको ठीक है महराएं महराएं चोर कब आहात आने वाला है वो तो गया वेराग्यवती वहीं बैठी किसी ने जाकर के बताया कि राजा को आपकी कन्या वहाँ जंगल में बंद है राजा जी दोड़े दोड़े गए बोले रे बेटी ये कैसे हुआ सारा वितानत बताया कि मेरे घर आज सटगुर्दे भगवान आए है आज मैं बंदन से मुक्त हो जाओंगी आज मुझे दिक्षा मिलने वाई है बोले पगली वो चोर था तुझे बांध करके तेरा सारा जे बंदा है आपको प्रणाम है इस बंदन में गुरू ने बंदा है गुरू ही मुझे मुझे मुक्त करेंगी आपको प्रणाम है लेकिन बंदन तो केवल गुरू ही खोले पिता जी चले गए बोले मर तो फिर जब बालक बात नहीं मान था माता पिता हार के क्या कहेंगे मर फिर बोले मर फिर कुछ देर बाद संत बताते हैं कि मेरे ठाकुर का संगासन डोलने लगा ठाकुर ने बुलाया नारद जी को कि नारद जी जाकर के देखे कोई उपाय कीजिए नारद जी गए प्रगट हुए उस कन्या के पास आवाज लगाई नाराएन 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 विराग्यवती ने प्रणाम किया बोली मैं नारद जी बोले मैं ब्रह्म लोग से मुझे ठाकुर ने भेजा है तुमारा बंदन मुक्त करने के लिए विराग्यवती प्रसन्न हो गई बोले क्या आपको मेरे ठाकुर ने भेजा है आपको मेरे हरी ने भेजा है बोले हाँ मैं आपको बंदन से मुक्त करने आया हूँ बोले महराज आपको भगवान ने भेजा है आपको परणाम है लेकिन संत मेरे सद्कुर दे भगवान का ये बंदन है इस बंदन से तो केवल वही मुक्त करेंगे नारद जी बोले मर फेड़े नारद जी पहुच गई ठाकुर जी के पास बोले ठाकुर जी अजीब लीला है ठाकुर जी भी चिंद दे ये लीला कैसी हो रही है ठाकुर जी स्वेम उतर करेंगे जाग करेंगे श्राद श्राद दनों हात उपर उठाकर जय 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 श्री जय जय श्री जय जय श्री राद्ह अब प्रभू प्रगठ हुए बहुत प्रसन्न हो गई विराग्यवती प्रभू बोले हम आपको बंदन से मुक्त करने आये हैं लेकिन विराग्यवती का हुमानने वाली विराग्यवती बोली प्रभू आप स्वैम आये हैं मेरा बंदन खोलने आपको प्रणाम है केवल बंधन तो मेरे सत्पुर ही खोलें मैंने सुनाए ऐसा मैंने रसिकों की वानी सुनी है उसने मन नहीं मन सोचा विरागयवति ने कई ये मेरी परिक्षा ना हो कि मैं कहीं भगवान के लालच में आके सत्पुर्दे भगवान को खो ना बैटू नहीं मैं बंधन तो केवल सत्पुर्दे भगवान से ही खुलूआँ प्रभु ने बहुत बार समझाया लेकिन वे विरागयवति कन्या नहीं मानी नारज जी को बोला ठाकुर जी ने प्यारे करो कुछ इंतजाम ढूंड के लाओ नारज जी बोले प्रभु वे चोर है उसका क्या ठीकाना ना जाने का है लेकिन प्रभु का आदेश हुआ है नारज जी कैसे न माने माता जी को कुर्सी दे दो प्रभु का आदेश हुआ है नारज जी कैसे न माने नारज जी चले गए अंत्रध्यान हो करके देखा जहां वे चोर किसी और कोटियाक में चोरी की तलाश में नकब लगा रहा था वहीं पर पीछे से एकदम से नारज जी पहुच गए और बोले नाराज जी चोर घबरा गया बोले लगताई पकड़ा गया बोले चलो माहराज शिश्या बुला रही है गुरु देव शिश्या बुला रही है आपके बोले नहीं नारज जी मेर से गल्ती हो गई मैं कोई गुरू गुरू नहीं प्रभू आप तो गुरू है वें इंतिजार कर रही है विराग्यवती बंदन खुलवाने के लिए आपकी प्रतिक्षा कर रही है रा देख रही है आपको चलना पड़ेगा बोले नहीं नारज जी मुझे माफ कर दीजिए जैसे चोर पकड़ने पर गिड़ गिड़ाता है वो भी गिड़ गिड़ा है नारज जी बोले भाईया वहाँ प्रभू खड़े हैं जी हाँ वहाँ प्रभू खड़े हैं आपको चलना पड़ेगा चोर को जबरदस्ती पकड़के लाया गया नारज जी लेकर के आए भगवान भोले भाईया गे गुरुजी जराए बंदन से मुक्त कीजी वरागेवती को बोले नहीं माहराज प्रभू मेरे से गलती हो गई मैंने धन के लालच में आकर के ऐसा स्वेंबर रचा लिया मेरे से बहुत बड़ा प्राद हो गया बोले नहीं आपके अपराद की बात बाद में करेंगे पहले आप इस शश्या को बंदन मुक्त कीजी आप भक्ती देखी वरागेवती की जो ही उस चोर ने बंदन से मुक्त किया विरागयवती को विरागयवती के सम्मु खड़े है नारत जी सम्मु खड़े है नारायन जी और सम्मु खड़ा है वह चोर जिसको वो हरदे से अपना सत्गुरु मान चुकी है वे इस चोर के उस सद्गुरुदे भगवान के श्री चरणों में जुक गई और बोल उठी गुरु गोविंद दोनों खड़े मैं काके लागों पाए अरे बलिहारी गुरु आपके जिन गोविंद दियों में आप चोर हैं मुझे कोई लिना देना नहीं प्रभू आप मेरे सद्गुरु दे भगवान हैं मैं हरदे से आपको धारन कर चुकी हूँ आपकी कृपा के कारन ही आज प्रभू मेरे सम्मुक हैं इनका दिदार पापाई हूँ इनका दर्शन कर पाई हूँ मेरे सच्चे सद्गुरु तो आप हूँ लेकिन हम लोग यदि गुरु दर्बार में आएं गुरु दर्बार के कोई सेवक भी यदि कोई छोटी बड़ी बात कह दे तो हम गुरु दर्बार जाना छोड़ देते यदि हम लोग गुरु दर्बार जाएं और गुवां के कोई सेवक है यदि हमें कोई बात कहे दे यहां हमारे श्री चड़ा जी कोई लेलो कितनी सेवा है संत कहते हैं सामने वाले के दोश को मत देखो उसमें लाक दोश है केवल उसके एक गुण को देख लो केवल एक गुण को कैसी कठिन तपस्या है अपने घर को छोड़ करके बैठना सान बात नहीं है आईए एक छोटा सा भाव जिस जिसने गुरु धारन कर रखे है वो अपना विश्वाश द्रड करने के लिए इस भाव को बोले और जिसने आज तक कोई गुरु धारन नहीं किया वे प्रभु से प्रार्थना करें जेडातार हरी दे नल जोड़े ऐसा कोई संत मिले जेडातार हरी दे नल जोड़े जेडातार हरी दे नल जोड़े ऐसा कोई संत मिले जेडातार हरी दे नल जोड़े ऐसा कोई संत मिले बुली सद्गुर्देव श्री बावलाल द्याल महराज की दे सभी ने अपने अपने सद्गुर्देव भगवान को मनाया है बुले शा के गुरु उनसे रूठ गए तो कंजरी बन करके भी बुले शा ने अपने गुरुदेव को मनाया है गुरु दरबार की यही महिमा है प्यारे यती आप किसी गुरु दरबार से जुड़ते हैं तो उसमें अपनी आस्ता रखी आप सभी बड़े भागेशाली है सद्गुर्दे भगवान की कृपा से ये श्री भक्त माल कथा शर्वन करने को मिल रही है श्री भक्त माल कथा आप सभी के मन में प्रशन होगा कि भक्त माल कथा है क्या इसके नाम से ही पता चलता है यह एक भक्तवत्सल भगवान के प्यारे लाडले चहेते भक्तों की कथाओं की एक माला है जिसको श्री नाभाजी ने बिरोकर के प्रहु के श्री चरणों में अरपण किया आप मत भागवत कथा सुनते हैं उसको प्रहु के प्यारे प्रहु के नाम का आश्रे लेकर के जन जन तक पहुचाते हैं लेकिन भक्त माल कथा इसके प्रथम श्रोता मेरे ठाकुरजी स्वैम है भक्त माल कथा के प्रथम श्रोता मेरे ठाकुरजी स्वैम है आप सभी की जानकारी के लिए बता दो श्री बाके विहारी मंदिर में कौन-कौन गया हैं बाके विहारी मंदिर लेकिन कुछ ही लोगों को मालूम है कि बाके विहारी मंदिर में जब विहारी जी को भोग अरोगा जाता है तो उनके सम्मुख भक्त माल कथा का गायन होता है तब मेरे ठाकुरजी उस निवेदित प्रसाद को उस भोग को अरोगते हैं बिना भक्त माल के प्रभू को वहां भोग नहीं लगता विहारी जी के मंदिर में ऐसे ही आयोध्या में कनक भवन में कनक विहारी जी को जब रात्री में किशोरी जी के साथ शैन करवाया जाता है तो उनके संग में भक्त माल कथा को भी विराजमान किया जाता है रसीकों का संतों का गोसाईयों का ऐसा मानना है कि रातरी में बिहारी जी किशोरी जी को और किशोरी जी बिहारी जी को आनन्द देने के लिए अपने भक्तों की कथा एक दूसरे को श्रवन कराएं और आनन्द प्राप्त करें आपके घर में ठाकुर जी होंगी किस-किस की घर में ठाकुर जी है आप सब के घर में ठाकुर जी है अनेक सेवाएं आपने ठाकुर जी की प्रारंब कर रखी होंगी आज से एक निश्च और कर लीजे भक्त माल कथा को भी अपने घर में विराजमान कीजिए ये इतनी पवित्र भक्त माल कता है आप नित प्रति दिन बहुत ही सरल कता है इसको आप नित प्रति दिन मेरे ठाकूर को मेरे लड़ू गुपाल जी को आप सुनाए नित प्रति दिन एक भक्त का वाक्ती निकाले और ठाकूर जी को सुनाए मत पढ़िये कोई चालीसा किसी भी प्रकार की पूजा भक्ती बेशक आप कीजिए मैं ऐसा नहीं कह रहा हूं कि मत करें लेकिन समय भक्त माल को जरूर दें एक भक्त की कता मेरे ठाकुर को नित प्रति दिन सुनाए शोन कराएं ऐसा करने से जानते हैं क्या होगा और यदि किसी दिन समय ना हो मलूपीटर वाले श्री रजिंदर दाजी महराज परम पूजनी रसिका पागल जी महराज के परम शिश्य श्री चित्र विचित्र जी महराजी बावा जी कहते हैं कि यदि आपके पास समय ना हो तो आप ठाकुर जी को केवल इतना कह दें कि प्रभू आज थोड़ा सा कारे में व्यस्त हूँ आज मेरे पास समय नहीं है आपको मैं कल इस भक्त की कता सुनाओगा किसे भी एक भक्त का नाम लेकर के कह दीजिए आपको कल मैं उस भक्त की कता सुनाओगा आज थोड़ी सी व्यस्ता है आपसे आज की लिए शमा बिहारी जी कल के इंतजार में आपका घर छोड़ करके जाने वाले ने ऐसी पवन पवित्र कता है श्री मदभक्त माल कता इस कता को लिखा किसने ऐसा भी प्रशन आप सब के चित्त में होगा श्री नाभादास जी महराज एक बार की बात है हनुमान जी महराज योग में बैठे होते हैं और योग में बैठे बैठे उनको पसीना आ जाता है जब वो पसीने की बूंद टपकती है तो शंकर भगवान देख लेते हैं उसे अपने हाथ में उस पसीने की बूंद को ले लेते हैं और समय आने पर उसको नाभादास जी का रूप दे करके प्रगट करते हैं श्री नाभादास जी को नाभादास जी उनका नाम इसी कारण पड़ा नाभादास एक और कहानी है नाभादास जी के जीवन से जुड़ी हुई आप सभी जानते हैं मेरे ठाकुर जी अपनी बाल लीला के वक्त जब ब्रिज में लीला कर रहे थे तो ब्रह्मा जी ने मेरे ठाकुर के ग्वाल जितने उनके सखा थे उनकी गईयां थी सब चुराली थी और भ्रम लोप में ले गए थे जब ब्रह्म लोप में ले गए तो मेरे ठाकुर ने अंत्रधान हो करके देखा कि ये ब्रह्मा जी की कर्तूत है ब्रह्मा जी को शाप दे दिया मेरे ठाकुर ने कि आपके पास नेत्र होते हुए भी नेत्रहीन वाला कारे आपने किया है तो आप नेत्रहीन होकर के आप धर्ती पर जनम लेगे ऐसा भी मानना है कि श्री नाभादास जी महराज ब्रह्मा का ही अवतार है जब ब्रह्मा जी के अंच अवतार श्री नाभादास जी प्रकट होए प्रकट होते ही कुछ ही माहा के बाद उनके पिता जी का देहान तो हो गया पिता जी का देहान तो हो गया जिस गाउं में वो रहते थे वहां सूखा पड़ गया उनकी मैया उनका भरन पोशन उनका पालन करने है तू उनको वन में ले करके चली गई कि शायद कोई पुश्प मिल जाए, शायद कोई फल मिल जाए, कोई तरू मिल जाए, जिससे मैं अपने लाल की भूख मिटा सकूँ एक महा से उपर हो सका है, सुखा पड़े, कोई धंग से कोई चीज मिल नहीं पारी, पानी भी नहीं मिल पा रहा कैसे करूँ अपने इस लाल का भरण पोशन, इसी चिंता में, वे महिया उस बालक को गोद में लेकर के वनवन में घूम रही है महिया के शरीर में जान नहीं है, वे किसी व्रक्ष के नीचे उस बालक को छोटे से बालक को लिटा करके एक वस्तर पे और जंगल में कहीं पानी ढूंडने चली गई जब वे महिया पानी ढूंडने गई, काफी समय वेती तो हो गया, महिया लोट करके नहीं आया क्योंकि नाभादास जी, पिछले ही जन्मों से भ्रम्मा अंच है, इसलिए उनके बेशक ये नेत्र नहीं थे लेकिन हरदय के नेत्र इतने उजवल थे, कि उनको पता हो चल गया, कि लगता है मेरी महिया के साथ कोई घटना घट गई है इतनी देर मेरी महिया नहीं लगा सकती, इतनी देर मेरी महिया नहीं लगा सकती आप सोचिए ब्यावना जंगल उसमें एक बालक एक व्रक्ष के नीचे जिसे कुछ दिख्था भी नहीं अंधा है दोनों नेत्र ही नहें मैया दर-दर भटक रही है भटकते भटकते उस मैया के शरीर के प्राण पखेड उड़ गए वे जंगल में प्यासा बच्चा एक व्रक्ष के नीचे बैठ करके रो रही कुरला रही और मामा कहकर के पुकार रही काफी समय व्यतीत हो गए संध्या समय होने को आ गया अंधेरा होने को आ गया वे बालक के मैया नहीं उसके पास आई अरे आएगी कहां से वे मैया तो सर्ग सिधार गए आज बालक प्रमात्मा किष्णी चरणों में प्रार्थना कर रहा है कि है प्रभू ये कैसा खेल है मेरे उत्पन होते ही मेरे पिता का दिहान तो हो गया मैया मुझे सुबा से छोड़ करके गई है और अभी तक उसका पता नहीं नाभादास जी को पक्का हो गया कि लगता ही मेरी मैया इस दुनिया में नहीं रही जिसमें तो होता है जिसमें तो होता है मगर जिसमें जान नहीं होते ही जिसम तो होता है मगर जिसम में जान नहीं होते ही उस बच्चे को कौन गले लगाता है जिस बच्चे की माँ नहीं होते है जिसको दुबा दी है रब ने जिसको दुबा वो रो के मामा को बुला लेता है वो बच्चा कैसे मा को आवाज लगाए कैसे पुकारे नाभाजे रे छोटे से बालक है कहीं चल करके जा नहीं सकते किसी से विने नहीं कर सकते कि कोई मेरी मैया को ला दो उस जंगल में कोई व्यक्ति नहीं है किसे प्रार्थुना करे नाभाज किसी दी रब माना मरे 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 इजिर्वा वारम्रे, इजिर्वा वारम्रे बेचक मंदिरे, मजदित तड़ा बुले जाए किना परमात पिता का दिल ना तो इत दिल में रब वस्ता है इस दिल में रब वस्ता है इस दिल में रब वस्ता है किसी दिल में रब वस्ता है तोबा मेरी मैनी बोलना मेरी बोलना मेरी बोलना मेरी बोलना तोबा मेरी मैनी बोलना तोबा मेरी मैनी बोलना मेरी बोलना किसी दि रब माना परे किसी दिम रब माना परे किसी दिल माना परे किसी दिल माना परे कैसे फुकारे नाभाजे उस बहभानिक जंगल के अंदर अकेले नाभाजे जिनको कुछ दिखाई नहीं दे रहा मैया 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 कहिते वो बालक उसके प्राण सूख रहे हैं ना जाने कितने दिनों से उसने पानी भी नहीं पिया लेकिन कहिते हैं जो चोट प्रभु देता है उसका उप्चार भी प्रभु स्वेम करते हैं उसका उप्चार भी स्वेम प्रभु करते हैं जैसे ही नाभादास जी को विश्वाश हो गया काफी समय वैती तो हो गया कि मैया मुझे इतनी देर छोड़ करके कहीं नहीं जा सकती मैया को चिंता होगे कि ना जाने कोई पशु आ करके मुझे कोई हाने ना पहुचा दे कोई चोट ना पहुचा दे मुझे अपनी भूख का ग्रास ना समझ ले मैया इतनी देर मुझे छोड़ करके नहीं जा सकती उसे पक्का विश्वाश हो गया कि मेरी मैया के साथ कोई होनी घट गई है इसे के साथ साथ नावादास जी अपनी मैया का शुक्र यादा कर रहे है कि मैया तेरा शुक्र है एक काम तु जाते जाते बहुत अच्छा कर गई तु जाते जाते मैया एक मुझे पर उपकार कर गई तेरे ना जाने कितने उपकार मुझे पर लेकिन जाते जाते एक उपकार और कर गई मैया ते यदि मुझे तु गाउं में छोड़ करके जाती मुझे किसी व्यक्ति पर आस होती किसी जीव पर आस होती यहाँ तो दूर दूर तक मैया, कोई जीव नहीं है, मुझे यहाँ पर किसी जीव पर आस नहीं है, किसी प्राणी पर आस नहीं है, केवल आस है तो अब जगदीश की है, वही मेरे पालनहार है, उनको पुकारने के सिवा अब मेरे पास और दूसरा कोई चारा नहीं है, तो न प्रगट नहीं है आपके जीवन में यदि अभी सद्गुर्दय भगवान नहीं आए हैं तो इस भाव के माध्यम से विश्वाश कीजिए आपके सद्गुर्दय भगवान जहां भी होंगे आपको अपने श्री चरणों में लगाएंगे लेकिन भाव के साथ कहिए प्यारे हर पल में मुझे सत गर्ड़ बस तेरा ताहारा है मेरी नईया का भालो तुम बड़ी दूर की नारा है हर पल में मुझे सत गर्ड़ बस तेरा ताहारा है हर पल में मुझे सत गर्ड़ बस तेरा साहारा है मेरी नईया का भालो तुम बड़ी दूर की नारा है कुझे सत गर्ड़ बस तेरा साहारा है लो तुम बस तेरा नारा है लो तूर के मेरी दूर की नारा इंसे टूर की नारा है लो तुम बस तुम इस जागे अनुदार मेरा तुम भी में कोई और नहीं इस जागे अनुदार मेरा दू जहाँ कोई कोई करी तेरे तरे के दिवा दाता मुझे कोई कोई और नहीं मुझे कोई तोर नहीं सब सार्थी के साथी सब जूटा पसारा है हर पल में मुझे सत गुर बस तेरा साहारा है मेरी नहीं ये संभा लोगू हड़ी दूर की नारा है मुझे कोई मुझे कोई मुझे कोई मुझे कोई आपी हूँ तेरा हूँ अपना लोगू इसी लोग वड़ी लोग मेरी मेरी नाजी बचाओ तुमे मेरी लाजी पचाओ तु तेरी गयान का तालिब हो तेरी बरा बंडारा है हर पल में मुझे सत गोड़ तेरा सहारा है नहीं ये समालों बड़ी गोड़े की नारा है कि आलों मुझे स सबाजा अलों मुझे सकतर Ohio जाजो फख difficile नार sandwich पहत की इ समालों मुझे सकतर देराा है नित आरिती पूजारे तेरी मही मादाओं में नित आरिती पूजारे तेरी आरिती पूजारे तेरी मही मादाओं में इस दास को सत गुर जी तेरा दर ही काफी है मेरे मुझे सत गुर मेरा सहारा है मेरी नई संभाल हो तुम बड़ी दूर की नारा है मेरी निया समाल हो तुम बड़ी दूर की नारा है क्या खाक मुझे में कमाल रखा है अब तक आपने संभाल रखा है और मेरे जैसे दरदर भटकने वाले विखारी को तेरे दर के टुकडों ने पाल रखा है नाभादास जी की करुण पुकार सुन करके आज ठाकुर के पास संदेश पहुँच गया कैसे ना रिजते करुणा नी धान कैसे ना सुनते ऐसी करुण पुकार नाभाजी ने कई और एक और से जंगल में जहां कोई दूर दरु तक कोई जीव नहीं है कोई प्राणी नहीं है तो संत गुरु भाई चले आ रहे हैं जिनका नाम है श्री कील देवजी और श्री अग्र देवजी महराज कील देव जी की निगा पड़ी अगर देव जी से कहने लगे अरे भैया जरा देखो वो पेड़ के नीचे कोई बालक नजर आता है अगर देव जी आगे हुए देखा बुले हाँ महराजी एक बालक ही है उस बालक से कील देव जी अकर देव जी पूछ रहे हैं कि आप कोण है नाभादास जी कह रहे हैं यदि आप मेरे शरीर की बात कर रहे हैं तो ये तो नश्वर है एक दिन नस्ट हो जाएगा और यदि आप मेरी आत्मा की पूछ रहे हैं वे तो अमर है अजर है उसका क्या परीचे दूँ मैं आप कील देव जी अगर देव जी एक दूसरे का मुख देखने लगे अगर देव जी ने पूछा उस बालक से आप कहां से आये हैं वे बालक बोल उठा कि भैया जहां से यह सबसंसार आया है मैं भी उसकरतार के दरबार से ही आया हूँ मैं भी उसके श्री चरणों से ही आया हूँ मेरा क्या ठीकाना है फिर पुने, कील देव जी, अगर देव जी एक दूसरे का मुख देखने लगे, निहारने लगे पूछते हैं आपका नाम क्या है नाभाजी बोले अरे क्या नाम बताऊं मैं आपको क्या नाम बताऊं प्रभु मैं आपको नाम तो केवल प्रभु का है परमात्मा का है मेरा नाम कुछ भी हो एक ना एक दिन तो मिट जाने वाला है और जो मिट जाने वाला है उसके नाम से क्या लेना देना अगर देव जी कील देव जी मुश्कुराए और बोले आपका पिता कोन है यही जानना चाहते है बोले सबका पिता वही पालनहार है मेरा इस संसार में कोई नहीं है मेरा भी वही पालनहार मेरा भी वही करता रहे पालनहार पिता पिता पालनहार वही मेरा पिता है कि बीच की ऐसी बात सुन करके अगर देव जी की आँख में आशु आगा इतना सुन्दर बालक है कितनी अलोकिक बाते करता है और इसके नेत्र भी नहीं संत की जब करपा होती है ना जाने कब हो जाएं कब रीज जाएं वी स्वाम किल देव जी ने अगर देव जी से इशारो ही इशारो में बात करी और बालक को उठाया अपने कमंडल से जल निकाला और बालक की नेपनों वाली जगह पर डाला और उस बालक को रोशनी आ गए संत बताते हैं कि भक्त वत्सल भगवान की ऐसी करपा संत लोग रसिक जन ऐसा बताते हैं कि नाभा दास जी की केवल नेत्र ही नहीं नेत्र वाली ये जगा भी नहीं थी जैसे ही हमारा माता संपट है ऐसे ये जगा भी थी नेत्र भी नहीं थे रोशनी तो थी नहीं नेत्र भी नहीं थे ये पूरा मास ही था लेकिन प्रभूर की सद्गुर्देव भगवान की कृपा हुई तो सद्गुर्देव भगवान ने जैसे ही जल छिन का अग्रदेव जी महराज ने त्यों ही नाभादास जी के नेत्र व्यूत्पन हो गए और नेत्र की रोश्णी व्यूत्पन हो गए इसलिए मैंने आपसे लगबग आज आदा दिन सिर्फ सद्गुर्दे भगवान की चर्चा करी है केवल इसी लिए ही कि सद्गुरु देव भगवान अगर ये नेत्र दिलवा सकते हैं, तो क्या मन के नेत्र नहीं खोल सकते हैं, मन के नेत्र भी खोल सकते हैं, लेकिन हमें अपने गुरु देव के पास जाना होगा, उनकी माननी होगी, उनकी सुननी होगी, हम गुरु देव धारन कर लेते हैं जैसे कोई कपड़ा खरीद लिया लेकिन हम उनकी मान दे ले इसलिए हम लोग भटकते रहते हैं इसलिए शायद हमारी बात पूरी नहीं होते कहते हैं कि डॉक्तर और वैद जैसे एक ही बात है नाम अलग अलग डॉक्तर अंग्रेजी दवाई देने वाले कोई या कह लिजे कि आज कल डॉक्तर कहा जाता है आधुनिक कल पहले वैद कहा जाता था वैसे ही सत्गुरु दे भगवान और डॉक्तर हैं आप डॉक्तर के पास जाईए कोई दवाई लिखवाई एक व्यक्ति गया डॉक्टर के पास बोला प्रहू मुझे ऐसी ऐसी एक बिमारी है डॉक्टर साथ मेरी दवाई लिख दीजिए डॉक्टर ने दवाई लिख देए दवाई इतनी असरदार थी बिमारी कोई खास नहीं थी डॉक्टर ने केवल दवाई लिख करके परचा मरीज के हाथ दे दिया लेकिन यदि अगर मरीज प्रशन करने लगे डॉक्टर से कि क्या यह दवाई मेरे लिए ठीक है तो ज़रा बताईए कैसी यह बुद्धी है यदि मरीज डॉक्टर से प्रश्ण करे परचा बनवाने के बाद की क्या यह दवाई मेरे लिए ठीक है एक बार के बाद है तो हशी की भाराज एक डॉक्टर के पास एक व्यक्ति गया मरीड गया उसने जाकर की डॉक्टर से परचा लिखवाया कि ऐसे ऐसे मुझे एक विबारी है आप परचा लिख दीजिए डॉक्टर साब ने परचा लिख दिया पहले तो बहुत देर वो दवाई परी चर्चा करता रहा दवाई किस फार्मा कम्पनी की है ऐसा ही होता है काफी देर चर्चा करें उसके बाद जब जाने लगा तो लोट करके आया बोले डॉक्टर साब मैं अरहर की दाल खा सकता हूं डॉक्टर साब बोले हाँ खा सकते हूं अभी गेट तक तक तो हूँ चाब फिराया वापिस डॉक्टर साब ने कोई ऐसी चीज नहीं बताई जो और नहीं खानी वापशी आया डॉक्तẹonton अब देिंडे से हुए ही खाशका उख टो बदे आव द समय रायर वापिस डॉक्तर साब मैंग है सब्सक्क्रा की शाइद डॉक्तर को याद आजा है क्योंकि ओड़्टर को बढ़ेखू समझ राए मरें हैं ये खा सकता हूँ वो खा सकता हूँ डॉक्टर साब ने का जो तेरी चा वो खा लेकिन मेरा सर मत खा अब बताईए ज्यादा डॉक्टर को कहेंगे तो डॉक्टर क्या कहेगा अच्छा चलो आपने जो खाना हो खा लेना लेकिन हलकी चीज खाना ज्यादा भारी चीज मत खाना हलकी हलकी चीज खाना लेकिन मरीज तो मरीज है जो अपनी अकल लडाता है वो कहीं न कहीं फेल हो जाता है उसने का अच्छा हलकी चीज खानी है दिमाग लडा रहा है हलकी चीज मिट्टी में और पानी को यदि मिलाया जाए क्या बैठ जाएगा क्या बैठेगा मिट्टी बैठ जाएगी पानी उपर आ जाएगा बोले पानी हलका है बोले पानी और तेल को यदि मिलाया जाए तो उपर क्या आएगा तेल बोले तेल हलका है और तेल में यदि आटा का पेड़ा थोड़ा बेल करके डाल दिया जाए वो पूरी का रूप ले यह मारी का तो पता नहीं मरीज बचने वाला नहीं तो ऐसे इगुरु के बताए मार्ग पर जो संशे करता है जो हस्थ शेप करता है वो कल भी डूबा और आज भी डूबा मान। वो कल भी डूबा प्यारे आज भी डूबा। लेकिन नाभादास जी उन्होंने पूर्ण विश्वाश करके प्रभूब पुकार करी उनके मन के नेत्र तो बच्पन से ही उत्पन समय से ही नेत्र उनके खुले थे आज उनके वो नेत्र भी बापीस आगा। प्रार्थ ना करने लगे नाभादास जी कील देव जी से अगर देव जी से कि आप अपना शुष्य जानकर मुझे अपने श्री चर्णों में जगा दे दीजिए। कील देव जी अगर देव जी अपने साथ उस बालक को ले गए। मुंडन करवाया गया। उसे नाम दिक्षा दी गई। उसका नाम करण संसकार हुआ दिक्षा के बाद नाम रख दिया श्री नारायन दास जी। आज उस बालक का नाम हो गया श्री नारायन दास। श्री नरायन दास जी क्योंकि अपने सद्गुर्दे भगवान का कर्म पहले ही जान चुके थे बिल्कुल निश्काम भाव से सद्गुर्दे भगवान के श्री चरणों में लग गए वहाँ पर अनेकों अनेक संथ आते उनकी सेवा करते उन संथों का जूठन पाते उस आश्रम में जाडू गुहार करते आश्रम में जो भी काम दिखाई देता अच्छा काम से याद आया ऐसा भी होता है हमारा भी लालद्वारा मेरट में किसी को कुडा करकट दिखाई दे जाए लालद्वारे में तो वो प्रबंदक के पास जरूर जाता है जैसे उसको बहुत सफाई पसंद है जाकर के प्रबंदक को जरूर कहेगा महराज फलानी जगा पर गंदगी है अरे मुर्क सद्गुर्दे भगवान ने तुझे ये दिखाया है इसका मतलब उसकी कृपा है कि ये सफाई तू कर लेकिन वो उसकी मर्जी को भी ठुकरा देता है प्रबंदक को कहता है तू कर भई ऐसे ऐसे गंदगी है ऐसा नहीं होना चाहिए अगर देव जी को मालूम था कि नाभादास जी श्री नाभादास जी ये बहुत श्रद्दा विश्वाश वाले हैं इसलिए उनको अपने श्री चरणों में स्तान दिया और श्री नाभादास जी आश्रम का सारा कारेभार संभालते संतों के लिए पकवान भी बनाते संतों का जूठन भी उठाते संतों का जूठन पाकर के अपने दिन चर्या को निभाते कभी शिकायत नहीं करी अपने गुरु से सदेव गाते रहते मेरे सत्गुर्व तेरी नौकरी सबसे बढ़िया है सबसे कौन-कौन अपने गुरु दरवार का सेवक चाकर बन करके रहना चाता है वो इस भाव को जूम करके नाच करके गाता रह भीया मेरे सत्गुर्व तेरी नौकरी सबसे बढ़िया है सबसे खरी मेरे सत्गुर्व तेरी नौकरी सबसे बढ़िया है सबसे खरी तेरे दरी की तब हादरी सबसे योगी है सबसे ख़री तेरे दरी बारे की हादरी सबसे बढ़िया है सबसे ख़री सबसे बढ़िया है सबसे ख़री कुछ नसीबी का जब भल दिये मेरे मालिक तेरा दर मिले मेरे मालिक तेरा दर मिले खुछ नसीबी का जब भल दिये मेरे मालिक तेरा दर मिले गई जब से रहत तेरी सबसे बढ़िया है सबसे ख़री मेरे तेरी नोगरी सबसे बढ़िया है सबसे ख़री सबसे बढ़िया है सबसे ख़री जब से तेरा दिनाम हो गया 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 किसे तेरा तुनाम हो गया, कब से मेरा भी नाम हो गया वाना पौनका देका पी है डिली, सबसे दरिया है सबसे खरी दोप पी नौझरी, सबसे बड़िया है सबसे खरी तेरे दर की तब हूँ वाजरी सबसे उन्टी है तब देखरी मेरे दुर्बार की हाजरी सबसे बड़िया है सबसे खरी केहते हैं कि ना कभी जीवन में अमीर रहना ना गरीब रहना अरे रहना तो गुर्दीव के चरणों के करीब रहना मेरे सत्य गुर्देरी ओधिरी सबसे बड़िया है सबसे खरी सबसे बड़िया है सबसे खरी मेरे से खरी मैंने हीता की दीवा मुष्का, बस पहारा तेरे लाँ का, हीता की दीवा मुष्का यदि आप गुरुदे मुझे अपनाते नहीं तो ना जाने उस जंगल में उस दिन मुझे कोई पशू खा जाता मैं किसी काम का नहीं था लेकिन आपकी करुण ने, आपकी करुणा ने मुझे अपनाया है इसलिए कह रहा हूं गुरुदे मैं नहीं था किसी काम का बस सहारा तेरे नाम का मुझे ली मैंने गंसिल नहीं अपने बड़िया है सबसे खरी तेरी नौकरी सबसे बड़िया है सबसे खरी मेरे सद्गुर तेरी नौकरी सबसे बड़िया है सबसे खरी तेरे दऱ्िया है सबसे खरी तेरे नौकरी सबसे बड़िया है सबसे खरी मेरे सद्गुर तेरी नौकरी सबसे बड़िया है सबसे खरी सद्गुर हाजरी सबसे बड़िया है सबसे खरी मेरे सद्गुर मेरी नौकरी सबसे बड़िया है सबसे खरी पुरिभाई पच्छल भगवान न की जाए